Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गवर्नमेंट ऑफ बिहार, बिहार सरकार की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में, आप इसमें कैसे आवेदन कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी बिहार सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि state dot Bihar dot gov dot in है, या फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे Jobrasta.com पर तो भी आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है बिहार भवन में आपकी जारी की गई है ग्रुप डी पोस्ट के लिए, और आपका ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन है जिसके लिए आप ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इससे रिलेटेड सारी जानकारी आपको फ्रेंड्स Jobrasta.com पर मिल जाएगी। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फ्रेंड्स आप Jobrasta.com पर भी विजिट कर सकते हैं। बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर इसके रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है बिहार सरकार का, जो कि फ्रेंड्स बिहार भवन नई दिल्ली के लिए आपकी जो विज्ञापन सूचना है वो आपकी जारी की गई है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है, ये इसमें आपके रिक्त पदों की संख्या आपकी 32 रहेगी, मतलब 32 पोस्ट के लिए आपसे यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए वैकेंसी है अनुसूचित जाति वर्ग के पुरुष कैंडिडेट के लिए, जिसमें आपकी टोटल 4 पोस्ट रहेंगी। अनुसूचित जाति की महिलाओं के लिए 2 पोस्ट आपकी यहाँ पर रखी गई है। पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए 1 पोस्ट है। पिछड़ा वर्ग के पुरुष के लिए 3 पद आपके रखे गए हैं। अनारक्षित वर्ग के पुरुष कैंडिडेट के लिए 15 पद हैं। अनारक्षित वर्ग की महिलाओं के लिए 4 वैकेंसीज हैं। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पुरुष के लिए 2 पद हैं और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिलाओं के लिए 1 पद आपका यहाँ पर रहेगा। तो मेल एंड फीमेल दोनों ही एप्लीकेबल हैं अप्लाई करने के लिए, और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी 32 यहाँ पर रहेंगी। बात करें अगर वेतनमान की, तो फ्रेंड जो पे स्केल है, पे लेवल है आपका, वो लेवल 1 का रहेगा। शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी, तो फ्रेंड्स सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूल से 10वीं class means matric pass out होना आपका यहाँ पर जरूरी रहेगा। अगर आप 10वीं पास आउट हैं आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो काउंट होगी वो 1/8/2022 को काउंट होगी। तो एज का ये कट ऑफ डेट है, जिसमें आपकी जो न्यूनतम आयु सीमा है वो मिनिमम 18 साल होनी चाहिए। और अगर बात करें मैक्सिमम एज की, तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जनरल के मेल कैंडिडेट के लिए अधिकतम जो एज है वो 37 ईयर्स रहेगी। जनरल की फीमेल के लिए अधिकतम जो एज है वो 40 साल रहेगी। पिछड़ा वर्ग के फ्रेंड्स जो कैंडिडेट हैं उनके लिए 40 वर्ष आपकी यहाँ पर जो है एज रहने वाली है, और आपके एस सी एस टी के लिए 42 ईयर्स आपका यहाँ पर अपर एज रहेगा। तो 18 से 37 साल के जो कैंडिडेट हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं बिहार राज्य के तो ही आपको यहाँ पर रिजर्वेशन मिलेगा और आपको जो है अपर एज में छूट मिलेगी। और जो एज क्राइटेरिया है फ्रेंड्स ये 1/8/2022 को काउंट किया जाएगा।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको पॉइंट नंबर पाँच जो आपसे कहा गया है, इसमें देखिए न्यूनतम आयु 18 वर्ष ही रहेगी, पर अधिकतम आयु फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जो है कैंडिडेट के अकॉर्डिंग, कैटेगरी के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स यहाँ पर कम या ज़्यादा की जा सकती है। तो ये फ्रेंड्स आपका जो है छूट आपको अपर एज में मिल जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पाँच वर्षों से अगर संविदा पे आप कार्यरत कर्मचारी हैं तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अगर कोई और कैंडिडेट जो कि आपका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से जो कैंडिडेट आता है उसके बराबर अगर आपके अंक हैं तो आपको सबसे पहले जो है प्रेफरेंस मिलेगी, वरीयता मिलेगी। तो अगर आप यहाँ पर पहले से वर्किंग है पाँच वर्षों से या उससे अधिक, तो ये ध्यान रखिएगा कम से कम पाँच वर्ष तक आपके पास यहाँ का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर उससे कम है तो आपको यहाँ पर कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, पर पाँच वर्ष या उससे ज़्यादा का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है इस डिपार्टमेंट का तो ही आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे एक डिटेल और कही गई है, क्योंकि दसवीं क्लास पास आउट कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं, पर साथ में फ्रेंड्स आपका देखिए उम्मीदवारों को स्वस्थ होना जरूरी है फिजिकली और मेंटली। इसके अलावा फ्रेंड्स साइकिल चलाने का जो नॉलेज है, साइकिल चलाना आपको आना चाहिए। अगर आप साइकिल चलाना जानते हैं तो आपको यहाँ पर बेनिफिट मिल जाएगा। पर अगर आप यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में साइकिल चलाने के ज्ञान से आपको छूट रहेगी, मतलब आपको अगर साइकिल चलाना नहीं भी आता है फीमेल कैंडिडेट के तौर पर तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए बात करते हैं कैसे आपको आवेदन करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको फिल करने हैं। तो यहाँ पर देखिए आवेदन पत्र के साथ जो आपका आवेदन पत्र आपको दिया गया है उस आवेदन पत्र के साथ आपके वो फ्रेंड्स जन्म तिथि, मतलब जन्म तिथि का प्रमाण पत्र, तो आप टेंथ का मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट सेंड करेंगे। शैक्षणिक योग्यता आप सेंड करेंगे तो टेंथ आपसे यहाँ पर मांगा गया है तो जो आप यहाँ पर सेंड करने वाले हैं। जाति अगर आपकी रिजर्व कैंडिडेट है तो जाति प्रमाण पत्र आपको शो करना है, ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट आपको शो करना है। आवास प्रमाण पत्र मतलब जो आपका मूल निवास प्रमाण पत्र है वो भी आपको साथ में सेंड करना होगा। इसमें फ्रेंड्स आपसे कहा गया है अभी प्रमाणित पति प्रति, मतलब यहाँ पर जो सेल्फ अटेस्टेड कॉपी है वो आपको सेंड करनी होगी। तो आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी जो जेरोक्स कॉपी है उस पर आपको आपके साइन करने हैं और सेल्फ अटेस्टेड करना है किस डेट पर आप उसे कर रहे हैं। इसके साथ पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ आपको सेंड करना होगा उस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, और आपका स्वयं पता लिफाफा जो आपका सेल्फ एड्रेस एनवलप होता है जिसपे फ्रेंड्स आप बत्तीस रुपए का पोस्टल टिकट लगाएंगे जो कि आपको सेंड करना होगा। क्योंकि आप सिलेक्शन अगर आपका होता है, शॉर्टलिस्टेड आप होते हैं, तो आगे की जो प्रोसेस होगी उसको आपको उसी सेल्फ एड्रेस एनवलप पर ही आपको सेंड किया जाएगा। इसलिए ध्यान रखिए स्वयं पता लिफाफा आपको सेंड करना जरूरी है। और ये जो बत्तीस रुपये का पोस्टल टिकट है, आप किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाएंगे तो वहां से बत्तीस रुपये का पोस्टल स्टाम्प या पोस्टल टिकट आप उनसे ले सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स दिए गए एड्रेस पर आप इसे सेंड करेंगे। अब एड्रेस क्या है तो फ्रेंड्स जो आवेदन पत्र है वो आप मुख्य प्रशासी पदाधिकारी बिहार भवन पाँच कौटिल्य मार्ग चाणक्यपुरी नई दिल्ली के पते पर सेंड करेंगे। अब इसे सेंड करने की जो लास्ट डेट है वो 30 दिसंबर 2022 रहेगी और शाम पाँच बजे तक आपका फ्रेंड जो ये फॉर्म है वहां तक पहुंच जाना चाहिए, तो ही आपका ये एप्लीकेबल माना जाएगा।
इसके बाद फ्रेंड्स नीचे कहा गया है आरक्षण का लाभ बिहार राज्य के मूल निवासी को ही मिलेगा। अदर स्टेट कैंडिडेट अगर आप हैं तो आपको कोई भी रिजर्वेशन या छूट नहीं मिलती, आप जनरल से अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं। क्योंकि ये वैकेंसी कम है और पहले से वरीयता जो संविदा पर कार्यरत कर्मचारी हैं उनको भी प्रेफरेंस मिलेगी, तो फ्रेंड्स अदर स्टेट कैंडिडेट के जो चांसेज हैं वो ऑटोमेटिक बहुत कम हो जाते हैं इन वैकेंसीज में। तो फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग अप्लाई करना चाहें कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं है। आपको बस फ्रेंड्स यहाँ पर सेंड करना है और इस डॉक्यूमेंट के साथ, एप्लीकेशन फॉर्म के साथ ओनली बत्तीस रुपये की जो पोस्टल स्टाम्प फीस है वो आपकी लगने वाली है। आपको पोस्टल स्टाम्प लेना है पोस्ट ऑफिस से और आपको सेंड कर देना है। तो इसमें फीस आपकी है नहीं, तो आप आराम से इसे सेंड करके ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए आपसे कहा गया है आवेदक को जो आपका जो आवेदन पत्र है जो कि ऑफलाइन फॉर्म है वो आपको टंकित कराकर मतलब टाइप करवाकर आपको सेंड करना होगा। और इसका जो फ्रेंड्स फॉर्मेट है वो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया है। साथ में आप जाएंगे वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta.com पर, तो वहां पर भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा कहा गया है जो आपका यहाँ पर जो विभाग है किसी एक किसी एक अथवा सभी आवेदनों को निरस्त करने का जो अधिकार है वो सुरक्षित है। तो वो आपका फॉर्म रिजेक्ट करते हैं, अप्रूव करते हैं, उसका अधिकार गवर्नमेंट के या आपके डिपार्टमेंट के पास ही रहता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है कि पाँच वर्ष तक लगातार संविदा के आधार पर कार्य अनुभव प्राप्त कर्म कर्मियों को ही बिहार भवन में नियुक्ति हेतु आरक्षण कोटिवार पैनल में प्राथमिकता दी जाएगी। तो जैसा आपसे यहाँ कहा गया है कि पाँच वर्ष तक अगर आपने लगातार कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर संविदा पर काम किया है तो आपको बेनिफिट ऑटोमेटिकली मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स अब बात करते हैं देखिए ऑफिशियल फॉर्म की, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर है और जो ऑफिशियल लिंक है वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है। तो ये फ्रेंड्स इसका दोबारा से वही नोटिस है जो कि हमने थोड़ी देर पहले बात की है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे देखिए आपको प्रपत्र दिया गया है बिहार भवन में वर्ग घ में नियुक्ति हेतु प्रमाण पत्र। अब आप इसको टंकन करवाएंगे मतलब टाइपिंग करवाएंगे ए फोर साइज पेपर पर। इसमें आपको आपका नाम यहाँ पर टाइप करवाना है, आपका फादर नेम आपको टाइप करवाना है, आपका जो एड्रेस है स्थायी पता और वर्तमान पता। स्थायी पता वो होता है जहाँ के आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं और वर्तमान पता वो होता है जहाँ से आप पत्राचार करना चाहते हैं। जैसे सेल्फ एड्रेस एनवलप जो आप सेंड करेंगे वो किस एड्रेस पर आपको चाहिए वो आपको यहाँ मेंशन करने हैं। अगर ये सेम है तो आप सेम एंट्री करवा लेंगे, अलग अलग है तो आप अलग अलग टाइप करवा लेंगे। यहाँ पर आपको फोटो लगानी है और फोटो फ्रेंड्स हस्ताक्षर सहित होनी चाहिए, ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखें। तो फोटोग्राफ विद सिग्नेचर आप इसे सेंड करेंगे। जन्म तिथि आपको मेंशन करनी है, राष्ट्रीयता आपको यहाँ मेंशन करनी है, जाति आपको मेंशन करनी है, सामान्य है, पिछड़ा वर्ग है, एससी है, एसटी है, वो आप दे सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर रिजर्व कैंडिडेट है तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट भी आपको सेंड करना होगा। इसके बाद जेंडर क्या है वो आपको देना है। क्रम संख्या एक आप यहाँ मेंशन करेंगे, सेक्शन योग्यता आपकी रहेगी टेंथ या हाई स्कूल या एसएससी, और इसके अलावा बोर्ड आपके परसेंटेज कितनी है और कब आपने ये पास किया है, तो ये आपको देना ज़रूरी है। अगर आप और एक्स्ट्रा कॉलम जुड़वाना चाहें ट्वेल्थ के लिए तो आप वो भी जुड़वा सकते हैं, बाकी कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा।
इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपका किसी सरकारी या फिर सार्वजनिक उपक्रम के गेस्ट हाउस में कार्य करने का अनुभव है तो आप जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर इसे ब्लैंक छोड़ेंगे या फिर आप, आप यहाँ पर नहीं कर सकते हैं। इसके बाद है अभिप्रमाणित प्रति, मतलब सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स आप कौन कौन से सेंड कर रहे हैं। तो जैसे आपने फ्रेंड्स एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर टेन की मार्कशीट हो गई, टेन का सर्टिफिकेट हो गया, आपका जाति प्रमाण पत्र है, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी है, मूल निवास प्रमाण पत्र है, ये फ्रेंड्स आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिनांक मेंशन करनी है, किस डेट पर आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं, स्थान मेंशन करना है, किस जगह से फॉर्म को फिल कर रहे हैं, और यहाँ पर भी आपको सिग्नेचर करना होगा। तो ये फ्रेंड्स इसका एक छोटा सा एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आपको टाइप करवाना है और दिए गए एड्रेस पर डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको इसे सेंड करना है 30 दिसंबर 2022 तक। और अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, ट्राई करना चाहते हैं तो ट्राई कर सकते हैं। इससे रिलेटेड सारी जानकारी फ्रेंड्स मैंने आपको पहले ही प्रोवाइड कर दी है Jobrasta.com पर, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक करें, वेरीफाई करें। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई करें। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.